आज हम बनाएंगे मक्की की सब्जी की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। आजकल बारिश हो रही है, समर सीजन चल रहा है तो, और मक्कियाँ हर तरह के आ रही है, मीठी भी आ रही है, नॉर्मल भी आ रही है। मैं दो तरह के यहाँ पर corn लेकर आई हूँ और आज हम बनाने वाले हैं इनकी सब्जी। इसको आप पूरी पराठा या फिर नान के साथ इंजॉय कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और झटपट बनने वाली है रेसिपी। Namaskar friend, main hun Sangeeta और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक भी करें और चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे भी सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पर हम भुट्टे लेकर आए थे, यानी कि जो sweet corn होते हैं, दो तरह के मैं लेकर आई हूँ। अरे मीठे वाले होते हैं, आसानी से इसके जो दाने होते हैं ना अलग हो जाते हैं भुट्टे से। जो नॉर्मल makki होती है ना, यानी कि जिसको हम चूल्हे पर भून करके खाते हैं या फिर बॉयल करके खाते हैं, तो उनको मैंने ना प्रेशर कुकर में रख दिया है। एक सीटी इसमें लगा ली और वो ठंडे हो रहे हैं। जब तक मैंने इसके भी दाने निकाले, अरे sweet corn के दाने हमने ना चाकू से नहीं कट करने हैं, हाथ से ही निकालने, आसानी से निकल जाते हैं। तो जो हमारी makki बॉयल हो गई थी उनके भी हमने दाने निकाल लिए और बॉयल होने के बाद ये आसानी से निकल जाते हैं। तो नॉर्मल corn के बना सकते हैं या फिर sweet corn के, दोनों ही corn की मैं यहाँ पर सब्ज़ी बना रही हूँ। अब इसके लिए हमने यहाँ पर सबसे पहले ग्रेवी बनानी है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी गर्म करना है, थोड़े से kaju और badam, थोड़े से सूखी लाल मिर्च डालेंगे। तीन मीडियम साइज़ के हम यहाँ पर प्याज डाल देते हैं, साबुत ही डाले हैं, बाहर का छिलका डाले हैं, साथ में कुछ लहसुन की कलियाँ, यानी कि जितनी हमें सब्जियों में चाहिए हैं उतना ही। एक tomato लिया और ऊपर का थोड़ा सा पोर्शन कट करके थोड़े से कट भी लगा लिए हैं ताकि इसका छिलका आसानी से निकल जाए। अब इसको हम कवर कर देते हैं और थोड़ी देर यहाँ पर ढक करके रखेंगे मीडियम फ्लेम पे। टमाटर का छिलका बहुत ज़्यादा पतला होता है, जल्दी यहाँ पर ये सॉफ्ट हो जाता है और निकल भी जाता है। तो सबसे पहले हम इनको चेक कर लेते हैं। टमाटर का जो छिलका होगा निकल गया होगा तो हम इनको यहाँ पर बॉयल नहीं करेंगे, निकाल लेते हैं अब। तो जैसे कि आप देख सकते हो नीचे वाले छिलके ऑलरेडी यहाँ पर निकल गए इसके, और ऊपर वाले भी हम इस तरीके से इसके निकाल देंगे और ये यहाँ पर बॉयल हो गए। बाकी की सारी चीज़ें भी हमने इनको धो करके लिया था। अब इसका पानी भी हम सेव करेंगे और जब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे तब इस्तेमाल में लाएंगे, तो पानी भी हमने इसका फेंकना नहीं है। इन सारी सब्जियों को थोड़ा सा हम यहाँ पर ठंडा होने के लिए रख देते हैं, यानी कि जो ग्रेवी वाली हैं, और इसको सेव कर लेते हैं। जब ये पूरी तरीके से ठंडे हो जाएंगे तो इनको डालेंगे हम ग्राइंडिंग जार में, और पानी नहीं डालना है, ऐसे ही इसको ग्राइंड करना है। सब्जी के लिए पेस्ट तैयार हो गया है, इतना स्मूथ बनाया है ना, क्योंकि बॉयल करने से सारी चीज़ एकदम से सॉफ्ट हो जाती हैं।
और इसको भूनने में भी ज़्यादा समय नहीं लगता है। एक मैंने शिमला मिर्च ले ली है लाल वाली और दो हरी मिर्च को चीरा लगा लिया यहाँ पर। तो जो भी शिमला मिर्च है वही ले लीजिएगा। अब सब्ज़ी बनाते हैं इसके लिए कढ़ाई में चार चम्मच के जितना यहाँ पर सब्ज़ी के अकॉर्डिंग तेल गरम करेंगे। इसमें थोड़ा सा जीरा और एक दालचीनी का टुकड़ा हम अच्छे से यहाँ पर भून लेंगे। अब जो हमने पेस्ट बनाया था उसको डालेंगे और थोड़ी देर अच्छे से यहाँ पर भून लेना इसको। और अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो एक चम्मच के जितना मैं यहाँ पर गरम मसाला डाल रही हूँ और एक चम्मच के जितना यहाँ पर मैं ले रही हूँ आमचूर पाउडर। इससे सब्ज़ी में बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च हमने ऑलरेडी यहाँ पर डाली तो इसमें जाएगा नमक। और अब थोड़ी देर हम इनको ग्रेवी के साथ अच्छे से यहाँ पर मिला लेते हैं और अच्छे से यहाँ पर जैसे तेल रिलीज़ हो जाएगा सब्ज़ी से तब तक भून लेते हैं। ग्रेवी ने मसालों ने अच्छे से तेल रिलीज़ कर लिया था। अब हम इसमें डाल देते हैं उबले हुए जो corn हैं और कच्चे वाले corn, दोनों corn को हम डाल देते हैं। शिमला मिर्च डालेंगे और दो जो हरी मिर्च हमने चीरा लगाई थी इनको डाल करके थोड़ी देर भून लेंगे। जो हमने पानी इसके लिए सेव किया था उसको डाल देते हैं। मिलाने के बाद थोड़ी देर यहाँ पर इसको ढक करके रखेंगे। थोड़ी देर बाद हम इसको चेक करेंगे और ऊपर से धनिया डाल देते हैं। यहाँ पर जो भुट्टे की सब्ज़ी है बन करके तैयार हो गई है। अगर ग्रेवी के साथ हमने काजू या बादाम ना भी डाले हो तो भी चलेगा। थोड़ी सी एंड में आप थोड़ा सा क्रीम या फिर दूध डाल दीजिएगा, सब्ज़ी बहुत ही अच्छी सी बनेगी। तो कितनी अच्छी सी क्रीमी हमारी जो सब्ज़ी है बन करके तैयार हो गई है। यदि आप sweet corn से यह सब्ज़ी बना रहे हो तो sweet corn होता है, स्वीट होता है, बहुत जल्दी इसके दाने पक जाते हैं। यदि आप कच्ची भी बनाना चाहते हो तब भी इसकी सब्ज़ी इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट और जल्दी बनेगी। और यदि नॉर्मल corn की आप ये सब्ज़ी बनाना चाहते हो तो एक या फिर दो सीटी आप इसमें लगा लीजिएगा। उसके बाद इसके आप जो दाने हैं जिस तरीके से हमने निकाले हैं उस तरीके से निकालने हैं और फिर इसकी सब्ज़ी बनानी है। दोनों की सब्ज़ी अच्छी बनती है, दोनों corn की, पर नॉर्मल corn को थोड़ा सा बॉयल करना पड़ता है। मैंने यहाँ पर दोनों ही corn से सब्ज़ी बनाई है और आपके साथ शेयर की है। आजकल corn आ रही है भर भर के, तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर से ट्राई करें और इन्जॉय करें। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। Thank you.